हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? सो, आज का हमारा टॉपिक रहेगा that is pollution. ठीक है, मैंने लास्ट टाइम जो आपको लेक्चर कंप्लीट करवाया था तो मैंने पूछा था कि कौन से कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिसमें आपको डाउट है, जिसको आप चाहते हो कि मैं रिपीट करवाऊँ। ठीक है, सो काफ़ी सारे बच्चों के कमेंट्स आए थे regarding communicable and non communicable disease and second pollution. इन्हीं दो के रिगार्डिंग मोस्टली डाउट्स आए थे कि उनको चाहिए कि ये टॉपिक रिपीट हो। ठीक है, communicable and non communicable disease का जो था वो मैं आपको एक ही लेक्चर में लास्ट टाइम करवा चुकी हूँ, जिसमें मैंने आपको पूरा ब्रीफ दे दिया था कि कम्युनिकेबल डिजीज़ कौन सी होती हैं, नॉन कम्युनिकेबल कौन सी होती हैं। अगर आपको डिफ्रेंशिएट करना आ जाए पेपर में तो पता होना चाहिए कि कम्युनिकेबल की डिजीज़ की कैटेगरी में कौन सी कौन सी डिजीज़ होती हैं और कैसे आप उनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बता दिया था कि किस तरह से देखना है कि वो कौन सी डिजीज़ हैं। और उसके बाद मैंने diseases cause by virus, bacteria वगैरह ये सब भी करवा दिया था, जो कि कम्युनिकेबल का ही पार्ट था, communicable and non communicable disease का ही पार्ट था। ठीक है, सो आज हम बायो का last topic that is pollution, जिसके रिगार्डिंग बहुत सारे वो आ रहे थे, डाउट्स आ रहे थे कि उनको चाहिए इस टॉपिक पे लेक्चर, तो ये लेके आई हूँ। तो ये आपका बायो का लास्ट लेक्चर होगा। ठीक है, पोल्यूशन विद this आपका जो जितना भी साइंस पोर्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा। बात करें मैं एसआई की, एसआई में पोल्यूशन जो है उसमें I guess air pollution and water pollution की मेन बात की गई है, लेकिन जो फाइनेंस का है, फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट है, उसमें पोल्यूशन का एक पार्ट है that is ozone depletion वाला एंड Green House Effect वाला। ठीक है, सो वो सारा टॉपिक जो है वो मैं पोल्यूशन के अंडर ही कवर करूँगी। तो जो मैंने स्लाइड्स बनाई हैं, जो मैंने कंटेंट रेडी किया है, बड़ा सिस्टमेटिक वे से किया हुआ है। ठीक है, आपको समझने में भी आसानी होगी और टू the point आपको कंटेंट मिलेगा। ठीक है, सो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सो पहले देखते हैं कि पॉल्यूशन है क्या। ठीक है, अब जो हमारी सराउंडिंग है, सराउंडिंग होगी जैसे हमारा एयर हो गया, सराउंडिंग की मैं पर्टिकुलरली बात करूँ एयर, वाटर एंड लैंड की। ठीक है, जब एयर, वाटर एंड लैंड, जब इसमें कोई चेंज आता है, ठीक है, और वो चेंज कैसा होना चाहिए, अनडिजायरेबल चेंज, मीन्स हमें वो चेंज नहीं चाहिए। डिजायरेबल हो गया ऐसा change that is required and undesirable change कि वो चेंज जो हमें नहीं चाहिए। ठीक है, सो जब एयर, वाटर या फिर लैंड में हमें कोई एक ऐसा चेंज आ जाए which is not required या which is not desirable, ठीक है, और उस चेंज की वजह से क्या हो, एयर, वाटर एंड लैंड में ऐसा चेंज आए जिसकी वजह से ह्यूमन लाइफ पे, एनिमल्स पे, प्लांट्स पे एक हार्मफुल इफेक्ट हो रहा है, तो वो क्या होगा हमारा पोल्यूशन। ठीक है, जब एयर, वाटर एंड लैंड में कोई अनडिजायरेबल चेंज आए और उस अनडिजायरेबल चेंज की वजह से क्या हो, एक हार्मफुल इफेक्ट पड़े ह्यूमन लाइफ पे, प्लांट्स पे, एनिमल्स पे, तो वो क्या कहलाएगा, पॉल्यूशन। ठीक है, फिर देखते हैं क्या लिखा है मैंने? An undesirable change in our surrounding that is air, water and land that may be harmful effect on human life, animals and plants. ठीक है, ये होता है pollution. In order to control environment pollution, the government of India has passed the Environment Pollution Act 1986. So Environment Pollution Act कब पास हुआ था? ये पास हुआ था 1986 में। किसने इसे पास किया था? इससे पास किया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने। और इसको क्यों पास किया गया था? In order to control environment pollution, right. अब एक टर्म आती है पॉल्यूटेंट। पॉल्यूटेंट क्या होता है? अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बोलूँ तो ऐसी चीज़ें जो पोल्यूशन क्रिएट करती हैं वो पॉल्यूटेंट होती हैं। In layman language, in simple language, pollutant क्या हो गया? जिसने पोल्यूशन कॉज किया, जिसने पोल्यूशन क्रिएट किया, वो क्या हो गया? पॉल्यूटेंट हो गया। अब पॉल्यूटेंट सॉलिड फॉर्म में भी हो सकता है, लिक्विड में भी हो सकता है और गैसियस फॉर्म में भी हो सकता है। ठीक है, तो देखते हैं क्या है पॉल्यूटेंट का लिखा मैंने। A substance which causes pollution is known as pollutant. ठीक है, मैंने बहुत ही इजी लैंग्वेज में लिखा है, इन केस आप जब अपने नोट्स दोबारा पढ़ोगे, एक रीड दोगे, आपको दोबारा याद हो जाएगा। ठीक है, they can be solid, liquid और गैस, गैसियस सबस्टांस। ये सॉलिड भी हो सकते हैं, लिक्विड भी हो सकते हैं और गैसियस भी हो सकते हैं। Present in greater concentration than in natural abundance. ठीक है, एक इनकी एक पर्टिकुलर लिमिट होनी चाहिए, एक नेचुरल लिमिट होनी चाहिए। अगर ये उस लिमिट को क्रॉस कर दें, ये सबस्टांस अगर उस कॉन्सेंट्रेशन को एक्सीड कर देते हैं, तो ये क्या हो जाते हैं हमारे एनवायरनमेंट के लिए, ये हार्मफुल हो जाते हैं। ठीक है, ये सबस्टांस क्या हो जाते हैं, हार्मफुल हो जाते हैं। तो जब तक ये अपनी नेचुरल लिमिट में है तब तक ठीक है, बट जैसे ही उस कॉन्सेंट्रेशन से ये बढ़ गए, ठीक है, जितना इनको होना चाहिए उससे ज़्यादा बढ़ गए, तो they will act as a pollutant. ठीक है, दे आर प्रोड्यूस्ड. अब पोल्यूटेंट जो होते हैं, जो पोल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं, वो प्रोड्यूस कैसे होते हैं? They are produce due to human activities, या तो ये ह्यूमन, मोस्टली ह्यूमन ही रिस्पॉन्सिबल होता है पॉल्यूटेंट्स के लिए। ठीक है, सो या तो इनको ह्यूमन एक्टिविटीज से ये होते हैं या फिर कोई नेचुरल हैपनिंग की वजह से ये पॉल्यूटेंट्स बनते हैं, प्रोड्यूस होते हैं, और ये क्या करते हैं, पोल्यूशन क्रिएट करते हैं। और मेन रिस्पॉन्सिबल कौन होता है इसके लिए? ह्यूमन एक्टिविटीज ही रिस्पॉन्सिबल होती हैं मेनली। अब पोल्यूटेंट को अगर मैं डिवाइड करूँ तो मोस्टली ये डिवाइड होते हैं डिग्रेडेबल में एंड नॉन डिग्रेडेबल में। तो लेमन लैंग्वेज में बोलूँ तो आपको ही पता है, इसका बेसिक मीनिंग पता है, डिग्रेडेबल क्या हुआ और नॉन डिग्रेडेबल क्या हुआ। डिग्रेडेबल मीन्स जो इजीली ब्रेक डाउन हो जाए, ठीक है, जो इजीली ब्रेक डाउन हो जाए वो डिग्रेडेबल, और नॉन डिग्रेडेबल वो होता है जो इजीली ब्रेक डाउन नहीं होते और हमारे इन्वायरमेंट में ही रहते हैं एज इट इज़, और क्या करते हैं वो पोल्यूशन क्रिएट करते हैं। ठीक है, तो देख लेते हैं, pollutant can be degradable और नॉन डिग्रेडेबल। एग्जाम्पल आ गई डिग्रेडेबल की, डिस्कार्डेड वेजिटेबल्स, ये क्या है हमारा पॉल्यूटेंट है, क्योंकि हमने देखा है ये वेजिटेबल्स जब ये होते हैं तो ये बाद में क्या करते हैं, ये मीथेन गैस क्या करते हैं, लिबरेट करने लगते हैं एनवायरनमेंट में, और ये मीथेन गैस भी one of the main cause है किसका, Air Pollution का, ठीक है। सो डिग्रेड डिस्कार्डेड वेजिटेबल्स, ठीक है, ये किसकी एग्जांपल है, डिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट की। अब मैं बताती हूँ कि डिग्रेडेबल क्या होते हैं, which rapidly break down by natural process. और नॉन डिग्रेडेबल की एग्जाम्पल कौन सी कौन सी होगी, DDT, plastic material, heavy metals हो गए, हमारे न्यूक्लियर वेस्ट हो गए, ठीक है, these are non degradable. मैंने क्या केमिकल्स हो गए, फर्टिलाइजर्स हो गए, पेस्टिसाइड्स हो गए, ठीक है, ये भी क्या होते हैं, नॉन नॉन डिग्रेडेबल। और ये क्या होते हैं, रिमेन इन द इन्वायरमेंट, ये इन्वायरमेंट में ही रहते हैं and are difficult to remove, ठीक है। एंड डीडीटी की फुल फॉर्म है डाई क्लोरो, डाई क्लोरो, ठीक है, डाई फिनाइल, ठीक है, एंड ट्राई क्लोरो इथेन, ठीक है। जो पहला डाई है और इसके साथ ट्राई है, याद रखना इसका क्लोरो क्लोरो ही आएगा। सो डाई क्लोरो डाईफिनाइल ट्राई क्लोरो इथेन, ठीक है। ये मैंने याद करने का तरीका बताया, इसमें क्लोरो क्लोरो आएगा किसके साथ, डाई और ट्राई के साथ, डाइक्लोरो डाईफिनाइल ट्राईक्लोरो इथेन, ठीक है। सो क्या हुआ pollutant, they can be degradable, example discarded vegetables which rapidly break down by natural process. और नॉन डिग्रेडेबल आ गया DDT, plastic material, heavy metals, nuclear waste, many chemicals like pesticides and fertilizers that remain in the environment and are difficult to remove, ठीक है। सो ये हो गया हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट पॉल्यूशन के रिगार्डिंग एंड पॉल्यूटेंट के रिगार्डिंग कि पॉल्यूटेंट क्या होते हैं और उनके टाइप्स। अब नेक्स्ट पॉल्यूशन में सबसे पहले हम पढ़ेंगे Air Pollution के बारे में, ठीक है। इसी के अंदर मैं आपको ओजोन के बारे में एंड Green House Effect वगैरह के बारे में पढ़ाऊंगी, ठीक है। अब पोल्यूशन का मेन टर्म तो देख लिया था कि अनडिजायरेबल चेंज अगर हो हमारे एयर वाटर एंड लैंड में तो उसका क्या होता है, हार्मफुल इफेक्ट होता है। तो अगर हम इस डेफिनेशन को और प्रिसाइज कर दें विद रिस्पेक्ट टू एयर, तो वो Air Pollution की डेफिनेशन बन जाएगी। मीन्स कि जब एयर में अनडिजायरेबल चेंज हो फिजिकली, केमिकली या बायोलॉजिकली, ठीक है, कोई इम्प्योरिटीज़ आ जाएं जिनका हार्मफुल इफेक्ट हो लिविंग पे या नॉन लिविंग कंपोनेंट्स पे, तो वो क्या बन जाएगा हमारा Air Pollution, ठीक है। मेजर पॉल्यूटेंट की बात करूँ मैं तो वो कौन से कौन से हो जाएंगे, carbon monoxide is the main major pollutant of for this air pollution, ठीक है। Then nitrogen oxides, जिसमें आ जाएंगे हमारा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड आ जाएगा, नाइट्रोजन ऑक्साइड uh, और नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड आ जाएगा। ये कुछ नाइट्रोजन ऑक्साइड्स हैं, ठीक है, जो क्या है मेजर पॉल्यूटेंट हैं, ठीक है। उसके बाद हमारा कार्बन डाइऑक्साइड है, this is one of the major air pollution cause of the air pollution, ठीक है। मीथेन गैस हो गई, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, ठीक है। ये कुछ है मेन हमारे एयर पॉल्यूटेंट्स, ठीक है।
देख लेते हैं। Air pollution means contamination of air by impurities which may have harmful impact on living and non living components. अब वो क्या इम्पैक्ट है वो हम आगे देखेंगे, ठीक है। मेजर पॉल्यूटेंट ऑफ एयर कौन से कौन से हो गए? कार्बन मोनोऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स में आ जाएगा हमारा nitrogen dioxide and nitrogen monoxide, ठीक है। फिर हमारा आ जाएगा carbon dioxide, methane and sulphur dioxide, ठीक है। तो ये था बेसिक कॉन्सेप्ट Air Pollution क्या है और मेजर पॉल्यूटेंट क्या है। अब हम Air Pollution पढ़ेंगे, मेन पढ़ेंगे इसके बारे में कॉजेज़ कि कैसे ये होता है। कॉजेज़ भी बहुत मैंने प्रिसाइज वे में बनाया हुआ है किस, ठीक है। कॉजेज़, इसके हार्मफुल इफेक्ट्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। Air Pollution की वजह से मेन हार्मफुल इफेक्ट्स क्या क्या हैं और प्रिवेंशन के बारे में पढ़ेंगे कि how we can control the Air Pollution, ठीक है। So these things we will cover in Air Pollution, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट आपका देखेंगे सिलेबस में आई थिंक वाटर पोल्यूशन है, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। तो अगर फाइनेंस वालों को वाटर पोल्यूशन पे देखना है तो वो देख सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज उनके सिलेबस में I guess ozone and green house effect ही है, ठीक है। तो नेक्स्ट आगे हमारे कॉजेज ऑफ Air Pollution, ठीक है। The two main causes of Air Pollution are, अब मैंने कॉजेज़ को क्या किया है, टू ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया है और इसी के अंडर क्या किया है मैंने बताया है कि कौन से कौन से कॉजेज़ होते हैं Air Pollution के, ठीक है। अब जो Air Pollution होता है वो मेनली होता है एक तो नेचुरली, ठीक है, नेचुरली होगा Air Pollution या फिर मैन मेड तरीके से, ह्यूमन कुछ एक्टिविटी से क्या होगा, पॉल्यूटेंट्स होंगे और जिसकी वजह से पोल्यूशन होगा। हमने लास्ट स्लाइड में ही पढ़ा था कि जो पॉल्यूटेंट होते हैं वो कैसे होते हैं, या तो ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से या फिर नेचुरल प्रोसेस की वजह से पॉल्यूटेंट प्रोड्यूस होते हैं। तो सिमिलरली यहीं पे है कॉजेज Air Pollution में, या तो वो नेचुरल तरीके से होएगा या फिर वो मैन मेड होगा। अब देखते हैं कि what are the various causes of Air Pollution comes under natural. जैसे डस्ट स्टॉर्म हो गया, डस्ट स्टॉर्म आई तो हवा में क्या हो जाती है, डस्ट आ जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है हमारी हवा की जो क्वालिटी है वो क्या हो जाती है, ख़राब हो जाती है। सो डस्ट स्टॉर्म चलने की वजह से, ठीक है, डस्ट फ्रॉम फॉरेस्ट फायर्स, जब फॉरेस्ट फायर होती है उसकी वजह से जो डस्ट आती है उससे भी हमारी हवा की क्वालिटी क्या होती है, ख़राब होती है। तो ये सब नेचुरल तरीके हैं, ठीक है। वॉल्केनिक इरप्शन हुआ, ठीक है, तो उससे भी क्या होता है, जब वॉल्केनिक इरप्शन होता है धुआँ वगैरह उठता है तो हवा की जो क्वालिटी है वो ख़राब होती है, ठीक है। स्मोक की वजह से, methane gas arising from decaying organic matter, जब मैंने बताया था ना लास्ट में डिग्रेडेबल में आ, मैं उसका डिस्कार्डेड वेजिटेबल्स का, तो उसमें मैंने आपको बताया था डिस्कार्डेड वेजिटेबल से क्या होता है, मीथेन गैस अराइज होती है, ठीक है। So that's also comes under natural process, natural cause, ठीक है। So methane gas arising from decaying organic matter, this will also create Air Pollution, क्योंकि अभी हमने ये पढ़ा, ये मीथेन गैस क्या है, one of the major pollutant of air, ठीक है। सो ये कुछ नेचुरल वे से जिसकी वजह से क्या होता है, Air Pollution होता है।
अब मैन मेड तरीके से कौन से से Air Pollution होता है? अगर हम फॉसिल फ्यूल को बर्न करें उससे Air Pollution होगा। Gases from factories, industries, power plants, automobile से जो गैसेस निकलती हैं उससे Air Pollution होता है, ठीक है। माइनिंग एक्टिविटीज़ अगर हम करें, ठीक है, तो उससे भी क्या होता है, Air Pollution होता है। और ये कौन से, इसमें कौन इन्वॉल्व हो रहा है, ह्यूमन बीइंग इन्वॉल्व हो रहे हैं, ठीक है। So that's why it's comes under man made air causes of Air Pollution, ठीक है। सो ये थे हमारे कॉजेज ऑफ Air Pollution की Air Pollution कैसे कैसे होता है, उसके क्या क्या कॉजेज हैं, ठीक है। Then comes the harmful effects of Air Pollution. Air Pollution के हार्मफुल इफेक्ट्स क्या क्या हैं? सबसे पहले हम एयर को क्या करते हैं, जो हमें चाहिए होती है हम उसको इनहेल करते हैं। तो अगर एयर ही पोल्यूटेड होगी तो हमें क्या होएगी, सबसे पहले हमें रेस्पिरेटरी सिस्टम में प्रॉब्लम्स आएंगी, ठीक है। रेस्पिरेटरी सिस्टम में आएगी, हमारा जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है अगर एयर पोल्यूटेड है तो उसको क्या करेगी, सेंट्रल नर्वस सिस्टम को भी अफेक्ट करेगी, ठीक है। अब आपको मेरे को एक काम करना है, आपको मुझे बताना है जो एयरबॉर्न डिजीज़ हैं, ठीक है, एयरबॉर्न जो डिजीज़ हैं आपने उसके मुझे नाम लिख के कमेंट सेक्शन पे बताने हैं, ठीक है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम प्रॉब्लम होती है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम प्रॉब्लम होती है, एसिड रेन होगा Air Pollution की वजह से। एसिड रेन मैंने आगे स्लाइड्स में नहीं डाला है, इसलिए मैं आपको एसिड रेन इसी स्लाइड में क्लियर कर देती हूँ। तो मेरी जो भी मैं बोल रही हूँ उसको प्लीज़ ध्यान से सुनो और अपने नोट्स कंप्लीट कर लो, ठीक है। जो बेसिकली पीएच होता है ना रेन का, that is 5.6, ठीक है, and it is due to the presence of H positive ions, ठीक है। So when the pH of rain falls below this 5.6, तो क्या हो जाती है हमारी रेन, क्या बन जाती है, एसिड रेन बन जाती है, ठीक है। क्योंकि उसका पीएच लेवल क्या हो जाता है, 5.6 से जब कम हो जाता है तो वो रेन क्या बन जाती है हमारी, एसिड रेन बन जाती है। अब एसिड रेन जो होती है हमारे लिए क्या होती है, ये हार्मफुल होती है, ठीक है। क्या होती है ये, हार्मफुल होती है। अब नेम है एसिड। अब चक्कर क्या होता है, जो हमारा एटमॉस्फेयर है, ठीक है, हमारी जो एयर है उसमें क्या होते हैं, आ, कुछ oxides of sulphur and oxides of nitrogen present होते हैं, and these oxides of sulphur and nitrogen are acidic in nature, ठीक है। Just because they are acidic in nature, so when they mix with rain water, ठीक है, जो रेन आ रही है क्लाउड से, जब वो पानी आ रहा है, ठीक है, जब वो क्लाउड से बेसिकली पानी आता है ना, सपोज हमारे क्लाउड्स हैं, इसमें से जब ये रेन ड्रॉप्स आ रही हैं, सो ये स्टार्टिंग में एसिडिक नहीं होती हैं, ये स्टार्टिंग में नॉर्मली होती हैं। अब ये क्या होता है, हवा में क्या होता है, ऑक्साइड्स प्रेजेंट होते हैं सल्फर एंड नाइट्रोजन के, ठीक है। अब जो हवा में ये प्रेजेंट है हमारे ऑक्साइड सल्फर एंड नाइट्रोजन के, इसके साथ जब ये रेन वाटर मिक्स होता है, जब ये रेन वाटर मिक्स होता है ऑक्साइड्स के साथ, तो ये क्या हो जाता है, ये कन्वर्ट कर देता है ऑक्साइड्स ऑफ सल्फर को सल्फ्यूरिक एसिड में, that is H two S O four, और ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन को ये कन्वर्ट कर देता है नाइट्रिक एसिड में, that is H N O three, ठीक है। तो जब ये उसको कन्वर्ट कर देता है तो वो हमारी रेन क्या बन जाती है, एसिडिक इन नेचर बन जाती है, तो उसी को ही हम एसिड रेन बोलते हैं, ठीक है। तो basically oxide of sulphur and nitrogen are present in air, so when they are mixed with rain water it forms sulfuric acid and nitric acid, and the pH of rain water at that time falls below 5.6। अब क्या होते हैं, अब इसके इफेक्ट्स क्या क्या हैं, एसिड रेन के क्या क्या हार्मफुल इफेक्ट्स हैं। ये एग्रीकल्चर को, ट्रीज को, प्लांट्स को अफेक्ट करेगा। ऑब्वियसली जब एसिड वाटर लैंड पे पड़ेगा तो सॉइल उसको अब्जॉर्ब कर लेगी उस एसिड वाटर को, और वही ट्रीज़ क्या कर लेंगे, जब वाटर लेते हैं तो वो बाय रूट्स लेते हैं थ्रू सॉइल, तो वही वाटर जाएगा और वो क्या डिस्ट्रॉय करेगा हमारे एग्रीकल्चर को, ट्रीज़ को, प्लांट्स को, ठीक है। It also affect respiratory ailments करते हैं in human beings and animals में, ठीक है। हमारी जो एक्वेटिक लाइफ है उसको अफेक्ट करती है, क्योंकि जब वो एसिड वाटर एक्वेटिक, अ, पानी में जाएगा तो उधर ऑलरेडी एक एक्वेटिक लाइफ एग्जिस्ट करती है, तो जब वो एसिड वाला पानी जाएगा तो एक्वेटिक लाइफ को भी ये डैमेज करेगा, ठीक है, अफेक्ट करेगा। अ, ये acid rain it affects, uh, damages building, ठीक है, अदर मेटल्स को अफेक्ट करता है। जो ताजमहल है, ताजमहल कहते हैं ये येलो पड़ गया है, ठीक है, क्यों? क्योंकि एसिड रेन की वजह से, ठीक है। सो ताजमहल जो उसका डिट्रॉइट हो रहा है, ख़राब हो रहा है, वो भी किसकी वजह से, अगर उसका रीज़न पूछा जाए तो याद रखना जो ताजमहल का जो डिट्रॉइशन हो रहा है वो एसिड रेन की वजह से ही हो रहा है, ठीक है। तो जो एसिड रेन था वो मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है यहीं पे, इसके रिगार्डिंग ज़्यादा क्वेश्चन और नहीं आएंगे। पीएच लेवल के रिगार्डिंग आ सकता है, ऑक्साइड्स के रिगार्डिंग आ सकता है, कौन से ऑक्साइड्स होते हैं और वो किस में कन्वर्ट होते हैं, ठीक है। तो ये याद रखना, इफेक्ट्स मैंने आपको बता दिए साथ में, ठीक है। Then depletion of ozone layer, ठीक है। अब इसकी वजह से क्या होता है, Air Pollution की वजह से, वो उन पोल्यूटेंट की वजह से क्या होता है, हमारी ओजोन लेयर भी क्या होती है, डिप्लीट होती है, जिसकी वजह से टेम्परेचर राइज होता है और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो हम आगे पढ़ेंगे। अब इस पॉइंट को, ओजोन लेयर को हम डिटेल में पढ़ेंगे आगे के स्लाइड्स में, ठीक है। एंड ग्लोबल वार्मिंग, ये भी आपका एक टॉपिक है। तो Air Pollution की वजह से क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग भी होता है। बेसिकली जब आपका ओजोन लेयर डिप्लीट करेगा तो it will automatically affect our climate, और जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग भी होगा। सो ओजोन लेयर को और ग्लोबल वार्मिंग को हम क्या करेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे। एसिड रेन भी इंपॉर्टेंट था, वो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। सो देखते हैं ओजोन लेयर के बारे में। ओजोन लेयर क्या हो गया, सिंपल लैंग्वेज में ओजोन लेयर जहाँ पे ओजोन एग्जिस्ट करती है, ठीक है, तो वो हमारी ओजोन लेयर बन जाती है।
ओजोन के बारे में पढ़ लेते हैं। फर्स्ट ओजोन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है ओ थ्री। ऑक्सीजन जो होती है basically exist as O two, ठीक है, बट जो ओजोन होती है वो कैसे एग्जिस्ट करती है, in the form of O three. So basically it is the allotrope, क्या होती है ये, एलोट्रोप ऑफ ऑक्सीजन। ये एलोट्रोप होता है ऑक्सीजन का। और ये जो ओ थ्री है ना, ये क्या होता है, ये अनस्टेबल, ये अनस्टेबल ऑक्सीजन मॉलिक्यूल होता है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, जब यूवी रेज ओजोन पे पड़ती है तो ये क्या हो जाती है, अपने आप को डिसइंटीग्रेट कर देती है into this oxygen and oxygen atom में, ठीक है, ऑक्सीजन का एक मॉलिक्यूल में और ऑक्सीजन के एटम में ये डिसोशिएट हो जाती है। तो इस तरह से ओजोन जो होता है अनस्टेबल ऑक्सीजन मॉलिक्यूल होता है। सो जब इस पे यूवी रेस पड़ेगी, सो दिस, ये मैं आपको अभी आगे डिटेल में पढ़ाऊंगी। So this ozone get dissociated into your, uh, your oxygen molecule, that is this oxygen, और एक ऑक्सीजन एटम में, ठीक है। सो ये उसमें क्या हो जाती है, डिसोशिएट हो जाती है एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल में और एक ऑक्सीजन के एटम में, क्योंकि ये जो होता है ये, अ, अनस्टेबल ऑक्सीजन मॉलिक्यूल होता है बेसिकली, ठीक है। सो इसके बारे में मैंने कुछ फैक्ट्स लिखे हैं और एक एक फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी जो चीज़ें थी वो मैंने आपको समझा दी हैं। ओजोन जो होती है हमारी एक नेचुरल गैस है, ठीक है। Apart from that it is a poisonous gas, याद रखना। ओजोन ऑल्दो हमें क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है हार्मफुल यूवी रेज से, बट इसका मतलब ये नहीं है कि ये ठीक गैस है या ये बेसिकली पॉइजनस गैस होती है। Although it protects us from UV rays. So it's a natural gas, it's a poisonous gas, it is the allotrope of oxygen and it is unstable oxygen molecule, ठीक है। अब अब अगर हमें ओजोन जो है, ठीक है, ऐसा तो है नहीं कि सिंपल से कहीं से भी प्रेजेंट है, ये ओजोन जो प्रेजेंट होती है in the form of layer होती है प्रेजेंट, ठीक है, ओजोन लेयर की फॉर्म में ये ओजोन प्रेजेंट होती है। तो इसकी जो थिकनेस होती है, ठीक है, थिकनेस ऑफ ओजोन, ठीक है, ग्राउंड लेवल से देखा जाए, बिल्कुल अर्थ के सरफेस से to the top of atmosphere जहाँ तक ये प्रेजेंट होती है, ठीक है। सो उस थिकनेस को, ओजोन की उस थिकनेस को हम किस में मेजर करते हैं, डॉब्सन यूनिट में, ठीक है, किस में मेजर करते हैं, डॉब्सन यूनिट में। किसको, थिकनेस ऑफ ओजोन को। और ये डॉब्सन यूनिट में, ठीक है, इसको तो हमने देख लिया कि यूनिट कौन सी है। और अगर हमें ओजोन को मेजर करना है तो हम किसकी हेल्प से करेंगे, एक तो हो गया यूनिट कि किस यूनिट में ये एक्सप्रेस होती है, बट अगर हम इसको मेजर करना है तो किस किस की वजह से हम कर सकते हैं, एक तो डॉब्सन स्पेक्ट्रोमीटर होता है, उसकी हेल्प से हम इसको ओजोन की थिकनेस को मेजर करते हैं, या फिर फिल्टर ओजोनोमीटर होता है, ठीक है, जिसको हम एम, एम एट थ्री भी बोलते हैं, और होता है हमारा टोटल ओजोन मैपिंग स्पेक्ट्रोमीटर, इसकी मदद से भी हम ओजोन की थिकनेस को मेजर करते हैं, ठीक है। अगर मैं थिकनेस की बात करूँ तो इसकी थिकनेस होती है बेसिकली थ्री हंड्रेड डॉब्सन यूनिट, ठीक है। और जो ओजोन होती है वो पोल्स पे क्या होती है, एक जैसी इसकी थिकनेस नहीं होती है, ठीक है। सो ओजोन की थिकनेस पोल्स पे ज़्यादा होती है as compare to equator. Equator पे ओजोन की थिकनेस कम होने की वजह से यूवी रेज ज़्यादा आती हैं और इक्वेटर पे जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा होता है। टेम्परेचर ज़्यादा क्यों होता है? क्योंकि ओजोन लेयर की थिकनेस ओवर इक्वेटर क्या होती है, कम होती है as compare to poles. So basically इसकी थिकनेस जो है ना, अगर एग्जैक्ट बात करूँ तो 300 टू 400, अ, डॉब्सन यूनिट वेरी करती है, ठीक है। सो ओजोन लेयर की थिकनेस ज़्यादा कहाँ होती है, पोल्स पे देन इक्वेटर, ठीक है। सो देख लेते हैं यूनिट ऑफ डॉब्सन क्या, सॉरी ओजोन क्या है। Thickness of ozone is a column of air from ground to the top of atmosphere is measured in Dobson unit. Unit पूछी जाए तो क्या होगी, Dobson unit. And it is measured by Dobson spectrometer, filter ozonometer जिसको हम एम एट थ्री भी बोलते हैं, and total ozone mapping spectrometer जिसको हम बोलते हैं T O M S. Thickness of ozone basically क्या होती है, या तो हम उसको थ्री एम एम बोलें या थ्री हंड्रेड डी यू बोलें। अब देखो थ्री हंड्रेड डॉब्सन यूनिट किसके बराबर है यहाँ पे, थ्री एम एम, ठीक है। मैंने बोला ना या तो हम थ्री एम एम बोले या क्या बोलें थ्री हंड्रेड डॉब्सन यूनिट। तो अगर मैं इसको थ्री से डिवाइड करूँ तो ये क्या बन जाएगा, हंड्रेड डॉब्सन यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, वन मिलीमीटर के, ठीक है। और अगर मैं इसको हंड्रेड से डिवाइड करूँ, ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा, वन डॉब्सन यूनिट किसके बराबर बन जाएगा, zero point zero one M M के। सो ये भी आपका एक वो एमसीक्यू बन सकता है कि वन डॉब्सन यूनिट की वैल्यू कितनी होती है। So your one Dobson unit is equal to zero point zero one M M, ठीक है। So this is the value, one Dobson unit किसके बराबर होता है। और थिकनेस की बात करूँ ओजोन की तो वो कितनी होती है, थ्री हंड्रेड डॉब्सन यूनिट, ठीक है, या फिर आप उसको थ्री मिलीमीटर भी बोल सकते हो, ठीक है। Then the ozone layer is thick over the poles than over the equator, ठीक है। सो ये था हमारा सारा ओजोन लेयर के बारे में। इसमें एक एक पॉइंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, और जो मैंने अभी डेरिवेशन करके बताई आप उसको वैसे भी लिख सकते हो या सिंपल अपने नोट्स में लिख सकते हो कि one D U equals to zero point zero one M M. अगर आप डेरिवेशन कर लोगे तो आपको याद रखना ईजी होगा, बाकी इट्स अप टू यू, ठीक है। देन कम्स ओजोन। अब बेसिकली ओजोन हमारे एटमॉस्फेयर में किस लेयर में प्रेजेंट होती है, ठीक है। ओजोन बेसिकली अगर हम एटमॉस्फेयर की बात करें, ठीक है, ये सरफेस ऑफ अर्थ है तो इसके ऊपर पहले होगा ट्रोपोस्फेयर, देन स्ट्रेटोस्फेयर, ठीक है, ऐसे ऐसे ही लेयर्स करके ऊपर ये बढ़ता जाता है। फिर होता है mesosphere, then thermosphere, then exosphere, ठीक है। ये हमारी क्या होती है, लेयर्स होती हैं एटमॉस्फेयर की। मोस्टली लोग बोल देते हैं कि ओजोन जो होता है स्ट्रेटोस्फेयर में ही होता है, ठीक है, बट ये जो है ये इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन है। जो ओजोन होती है ट्रोपोस्फेयर में भी होती है एंड स्ट्रेटोस्फेयर में भी होती है। नाउ द क्वेश्चन इज कि कौन सी ओजोन कहाँ पे प्रेजेंट होती है। देखो ट्रोपोस्फेयर में जो ओजोन प्रेजेंट होगी उसको हम बोलेंगे बैड ओजोन, ठीक है। और जो ओजोन स्ट्रेटोस्फेयर में प्रेजेंट होगी उसको हम बोलेंगे गुड ओजोन। और जो हमें सिलेबस में पढ़ना होता है that is regarding good ozone, bad ozone के बारे में हमें नहीं पढ़ना, ठीक है। अब जो बैड ओजोन होगी, मैंने बताया कि ट्रोपोस्फोर, ट्रोपोस्फेयर में जो प्रेजेंट होती है वो क्या होती है, बैड ओजोन होती है। और वो बैड क्यों होती है? क्योंकि वो क्या करती है, एयर को पॉल्यूट करती है। और किस में हेल्प करती है, in the formation of smog में। स्मॉग क्या हो गया, basically smog is the combination of smoke plus fog. Smoke and fog का दिस शॉर्ट फॉर्म क्या होता है, स्मॉग, ठीक है। सो इसकी वजह से क्या होता है, ये एयर को पॉल्यूट करती है। स्मॉग भी क्या करता है, एयर को क्वांटिटी, उसकी क्वालिटी को ख़राब करता है। अब जो गुड ओजोन होती है वो कहाँ प्रेजेंट होती है, हमारे स्ट्रेटोस्फेयर में, ठीक है। और ये प्रोटेक्ट करती है लाइफ को फ्रॉम हार्मफुल यूवी रेज से। जो सन से आती है लाइट, उसमें बेसिकली थ्री कंपोनेंट्स होते हैं, यूवी, विजिबल एंड इंफ्रारेड, ठीक है। तो ये यूवी रेज को क्या करती है, रिफ्लेक्ट बैक करती है, उसको अर्थ पे आने से रोकती है, ठीक है। सो ये होता है, ठीक है। अगर आपसे पेपर में पूछा जाए बैड ओजोन कहाँ होती है तो याद रखना बोलना ट्रोपोस्फेयर। अगर आपसे पूछा जाए गुड ओजोन कहाँ होता है तो बोलना स्ट्रेटोस्फेयर। याद रखना अगर आपसे पेपर में ये नहीं पूछा गया गुड एंड बैड का, उन्होंने सिंपली पूछा कि ओजोन जो है कौन सी लेयर में प्रेजेंट है, सो बाय डिफॉल्ट हमें आंसर देना है गुड ओजोन के अकॉर्डिंग। किसके अकॉर्डिंग देना है हमें, गुड ओजोन के अकॉर्डिंग आंसर देना है। सो उसके अकॉर्डिंग क्या आंसर बनेगा, स्ट्रेटोस्फेयर। तो जब भी आपसे पेपर में पूछा जाए कि ओजोन जो है किस लेयर में प्रेजेंट है, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, थर्मोस्फेयर, मीजोस्फेयर, तो आंसर देना स्ट्रेटोस्फेयर। अगर बैड और गुड नहीं बोला तो हमें आंसर बाय डिफॉल्ट किसके अकॉर्डिंग देना है, गुड के। और अगर आपसे पूछा जाए बैड या गुड तो उसका मैंने आंसर आपको बता दिया, ठीक है। अब हम देखेंगे फॉर्मेशन ऑफ ओजोन, ओजोन बनती कैसे है, ठीक है। ओजोन अब बनती कैसे है, देखो सबसे पहले क्या होगा, जो हमारा ऑक्सीजन है, ठीक है, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जो है उस पर जब यूवी रेस पड़ेंगी तो ये किस में बनेगी, ऑक्सीजन एटम्स में ये डिसोशिएट हो जाएगा, ठीक है। अब हमारे एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल भी है एंड ऑक्सीजन का एटम भी है, ठीक है। अब क्या होगा, ये ऑक्सीजन एटम जब कंबाइन करेंगे ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के साथ, ठीक है, तो ये क्या बनाएगा, ओजोन बनाएगा। बट मैंने आपको पहले ही बत-, और ये किसकी प्रेजेंस में, यूवी की प्रेजेंस में। और ये मैंने आपको पहले ही बताया था जब मैं ओजोन के बारे में आपको पढ़ा रही थी कि जो ओजोन है ये हाईली अनस्टेबल होता है। तो जैसे ही ओजोन पे यूवी रेस पड़ेंगी, क्योंकि ये अनस्टेबल है, तो ये जो ओजोन है फिर से डिसोशिएट किस में हो जाएगी, ये हो जाएगी हमारी ऑक्सीजन में और, अ, ऑक्सीजन मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन में और ऑक्सीजन एटम में। सो ये कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट होता है, ठीक है। जब सो इसको हम इस तरह से ये रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। जब इट मीन्स कि इससे हम क्या समझे कि ओजोन कैसे बनती है। सबसे पहले जो ऑक्सीजन है वो डिसोशिएट होती है ऑक्सीजन एटम्स में, फिर वो ऑक्सीजन एटम जब मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेंगे तो वो ओजोन बनाएंगे, ठीक है। तो ओजोन की फॉर्मेशन इतनी थी, ठीक है। ओजोन बन गई जब ऑक्सीजन एटम ने मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट किया तो ओजोन बन गई। बट होता क्या है, ऐसा नहीं है कि जैसे ही एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन ने ऑक्सीजन मॉलिक्यूलर एटम, जो ऑक्सीजन एटम है उसने रिएक्ट किया मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन के साथ तो ओजोन बनती जा रही बनती जा रही बनती जा रही है, फिर तो ओजोन कभी डिप्लीट ही ना हो, वो तो ओजोन बनती जाए बनती जाए बनती जाए। बट ऐसा नहीं होता, क्योंकि ओजोन हाईली अनस्टेबल होता है, तो ये साथ साथ क्या होता है, अपने आप को ब्रेक डाउन भी करता है, किसमें, मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन में और ऑक्सीजन एटम में। सो ये जो प्रोसेस है ना, ये ये वाला प्रोसेस, इसको ओजोन का बनने का और ओजोन का डिप्लीट होने का, ठीक है, ये क्या होता है, स्टेबल होता है। जितनी ओजोन बन रही है ना एटमॉस्फेयर पे, उतनी ओजोन क्या हो रही है, वो टूट भी रही है, ठीक है, उतनी ही वो डिसोशिएट भी हो रही है। सो एक बैलेंस बना हुआ है, किसके बीच में, ओजोन के बनने में ओजोन के टूटने में एक बैलेंस बना है। जितनी जितनी ओजोन बन रही है उतनी उतनी ओजोन टूट रही है। सो एक स्टेबल बैलेंस बना है। बट होता क्या है, due to the presence of molecules like C F Cs जो होंगे हमारे, ठीक है, ये ऐसा सबस्टांस है सी एफ सी जो इस बैलेंस को क्या कर रहा है, ख़राब कर रहा है। कैसे ख़राब कर रहा है, जिस रेट पे ओजोन बन रही है उससे ज़्यादा रेट पे ओजोन क्या हो रही है, डिप्लीट हो रही है, ठीक है। इसका जो बैलेंस होता है वो मेंटेन रहना चाहिए, जितनी ओजोन बन रही है उतनी डिप्लीट होती रहती है तो कोई चक्कर नहीं। बट हो ये रहा है कि जितनी ओजोन बन रही है उससे ज़्यादा वो डिप्लीट हो रही है। तो ये क्या इसकी वजह से हो रहा है, हमारा मेनली सी एफ सीज की वजह से हो रहा है। और सी एफ सीज की वजह से कैसे हो रहा है ये हम आगे की रिएक्शंस में पढ़ेंगे, ठीक है। सो इसके बारे में देख लेते हैं। The UV ray, the UV radiation split करती है मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन को इनटू फ्री ऑक्सीजन एटम। तो ये हमारी क्या आ गई, हमारी मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन, ठीक है। यूवी रेज जब इससे पड़ी तो इसने क्या बने, ऑक्सीजन के एटम्स बनाए। अब ये ऑक्सीजन के एटम्स क्या करते हैं, कंबाइन करते हैं ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स के साथ और ओजोन बनाते हैं, ठीक है। और ओजोन क्या करता है, साथ में फिर से डिप्लीट होएगा और क्या बना देगा हमारा, ऑक्सीजन एंड ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल और ऑक्सीजन का atom. So these oxygen atoms combine with molecular oxygen to form ozone. Ozone बन गई, ठीक है। अब क्या होता है, ओजोन इज थर्मोडायनेमिकली अनस्टेबल, ये तो पता है कि ये अनस्टेबल है, एंड डिकम्पोज टू मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये अनस्टेबल होती है जिसकी वजह से ये क्या होती है, डिकम्पोज हो जाती है मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन में। एंड इधर मैंने शायद नहीं लिखा, आप लिख लो, decompose to molecular oxygen and oxygen atom, ठीक है।
Thus a dynamic equilibrium exists between the production and decomposition of ozone molecules. So क्या रहता है, एक इक्विलिब्रियम रहता है किसमें, प्रोडक्शन में और डिकम्पोजिशन में ओजोन के मॉलिक्यूल्स की, ठीक है। But this balance has been disrupted by C F C. C F Cs हो गए हमारे क्लोरो फ्लोरो कार्बन्स, मीन्स यहाँ पे क्लोरीन प्रेजेंट है, फ्लोरीन प्रेजेंट है एंड कार्बन्स प्रेजेंट है, ठीक है। सो इनकी वजह से क्या हो रही है, हमारी जो ओजोन की जो बैलेंस रहना चाहिए ये क्या हो रहा है, बैलेंस मेंटेन नहीं रह पा रहा है। अब क्लोरीन की वजह से, इन सॉरी इन सी एफ सीज की वजह से किस तरह से जो है बैलेंस ख़राब हो रहा है वो हम अभी देखेंगे आगे। उससे पहले हम थोड़ा सी एफ सीज़ के बारे में देख लेते हैं। सी एफ सी एफ सीज़ को हम फिरांस भी बोलते हैं, पूछ सकते हैं पेपर में अनदर नेम इसका सी एफ सीज़ का, तो उसको हम क्या बोलते हैं, फिरांस। करेक्टरिस्टिक्स क्या होती है, ये नॉन रिएक्टिव होती है, जो सी एफ सी होती है हमारी बेसिकली रिएक्ट नहीं करती है, ठीक है। नॉन फ्लेमेबल होती है, मतलब ये ज़्यादा जल्दी ज़्यादा जल्दी आग वगैरह नहीं पकड़ती, ठीक है। और ये नॉन टॉक्सिक होती है, ठीक है, ये टॉक्सिक भी नहीं होती है। अब ये यूज़ कहाँ होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट यूजेज़ हैं इसके, ठीक है। तो यूजेस देख लेते हैं। ये रेफ्रिजरेटर्स में यूज़ होती है, ठीक है, एज ए कूलेंट, ये मैंने लिखा भी है, एज ए कूलेंट कहाँ यूज़ होती है, ये रेफ्रिजरेटर में यूज़ होती है, एयर कंडीशनर में यूज़ होती है, ठीक है। So it is also act as a solving agent, कहाँ पे, इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री में फॉर क्लीनिंग कंप्यूटर पार्ट्स, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज़ में ये यूज़ होती है, कंप्यूटर पार्ट्स को क्लीन करने में यूज़ होती है। तो ये कैसे एक्ट करती है, as a cleaning cleaning solvent भी एक्ट करती है। It is also act, it is also use in the propellants and it is also used in the production of plastic foam, ठीक है। सो ये एज ए कूलेंट कहाँ यूज़ होती है, रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर में, ठीक है, प्रोपेलेंट्स में यूज़ होती है, ठीक है। And as a cleaning solvent, like, uh, it is used in electrical industry for cleaning computer parts and in the production of plastic foam में भी ये यूज़ होते हैं। तो इसके यूजेस काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं ओजोन होल की, ठीक है। अब ओजोन होल हमने टर्म सुनी, ओजोन होल होता क्या है? जब ओजोन की थिकनेस जो है, ठीक है, होल जब वहाँ पे किसी एक जगह में पर्टिकुलर एरिया में ओजोन लेयर की अगर थिकनेस कम हो जाए ना, तो वो ओजोन होल बन जाता है, ठीक है। एक रिस्ट्रिक्टेड एरिया में थिकनेस अगर ओजोन की कम हो जाए तो वो क्या होता है, ओजोन होल, ठीक है। So decline in the thickness of ozone layer over a restricted area, it becomes a ozone hole and it was first discovered over Antarctica. कहाँ पे फर्स्ट टाइम डिस्कवर्ड हुआ था? Over Antarctica in 1985 by doctor Joe C Furman and his colleagues in the British Antarctic Survey, ठीक है। सो ये नाम याद रखना, किसने किया था? डॉक्टर जोसी फरमन ने। कहाँ पे फर्स्ट टाइम? एंटार्क्टिका में, और कौन से ईयर में? 1985 में, ठीक है।
अब हम पढ़ते हैं Ozone Depletion के बारे में, ठीक है। ओजोन होल में हमने देखा तो है कि उसकी डिक्लाइन होता है, बट वो कैसे होता है पहले मैं आपको पूरी रिएक्शन समझाऊंगी, ठीक है, फिर हम यहाँ पर देखेंगे हमने क्या लिखा हुआ है, ठीक है। देखो ये होता क्या है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स मैंने कहा था ये मेन रिस्पॉ-, मेनली रिस्पॉन्सिबल होते हैं फॉर Ozone Depletion. और भी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से Ozone Depletion होती है, बट मेन जो मेन रीज़न है वो कौन सा है, सी एफ सी, ठीक है। सी एफ सी का फॉर्मूला हो जाएगा C F two C L two, ठीक है। सो जब इस पे यूवी रेस पड़ेंगी सी एफ सी पे, तो ये क्या प्रोड्यूस करती हैं, क्लोरीन रेडिकल, क्लोरे, क्लोरीन रेडिकल ये प्रोड्यूस करेगी, ठीक है। अब ये क्लोरीन रेडिकल क्या करेगा, एटमॉस्फेयर में हमारी ओजोन प्रेजेंट है, तो ये ओजोन को क्या करता है, डिप्लीट करता है, ठीक है। सो जब ये क्लोरीन जो है ओजोन के कांटेक्ट में आएगा, ठीक है, ओजोन लेयर के, मैंने बोला ना सी एफ सी के ही मेन रीज़न होती है Ozone Depletion का, तो सी एफ सी में जब ये क्लोरीन रेडिकल बन गए, ठीक है, सी एफ सी पे जब ये यूवी रेस पड़ी तो क्लोरीन, अ, रेडिकल्स निकले, तो क्लोरीन रेडिकल जब कॉन्टैक्ट में आएंगे ओजोन के साथ, तो ये क्या बनाएंगे, ये हमारे बनाएंगे, अ, क्लो-, अ, ozone to form chlorine monoxide radicals. ये क्या बनेगा हमारा, क्लोरीन मोन-, मोनोक्साइड रेडिकल्स बनाएगा और मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन बनाएगा। ये फिर जो है क्लो-, ये chlorine monoxide, chlorine monoxide radical फिर क्या करेगा, जो ह-, जो हवा में हमारी ओजोन एटम प्रेजेंट है, कैसे ये मैंने बताया था ना कि जब ऑक्सीजन पे यूवी रेस पड़ेंगी तो ऑक्सीजन के एटम्स निकलेंगे, तो ये जब इसका कंबाइन होगा तो ये क्या बनेगा, क्लोरीन, फिर से, अ, क्लोरीन रेडिकल बनेगा और ये ऑक्सीजन बनेगा। अब देखो जो ये क्लोरीन रेडिकल स्टार्टिंग में बन रहा था वही एट दी एंड क्लोरीन क्या बन रहा है, फिर से बन रहा है। सो जो क्लोरीन रेडिकल है वो क्या कर रहा है, अपने आप को बार बार रीजनरेट कर रहा है अपना। सो बेसिकली इस पूरी रिएक्शन में जो, अ, क्लोरीन है वो कंज्यूम होता ही नहीं है। सो एक बार अगर सी एफ सी सबस्टांस ये जो है मॉलिक्यूल जो है एक बार चला गया एटमॉस्फेयर में, तो इस पे जब यूवी रेस पड़ी तो क्लोरीन रेडिकल बनेगा। क्लोरीन रेडिकल फिर क्या करेगा, ओजोन को डिप्लीट करेगा। अब देखो ये जो क्लोरीन रेडिकल आया ये क्या करेगा, ये फिर से ओजोन को तोड़ेगा, ठीक है, ये ओजोन को तोड़ेगा, ये फिर क्लोरीन मोनोक्साइड बनाएगा, ऑक्सीजन बनाएगा, और ये फिर से ओजोन एटम के साथ, अ, ऑक्सीजन एटम के साथ आएगा, फिर से क्लोरीन ये रेडिकल बनाएगा। सो ये प्रोसेस चलता ही जाएगा, ठीक है।
तो हमने देखा किस तरह से जो क्लोरीन रेडिकल है वो पूरी रिएक्शन में कंज्यूम होता ही नहीं है, और जितनी बार ये क्लोरीन रेडिकल बनेगा ये ओजोन के साथ रिएक्ट करेगा और क्लोरीन मोनोक्साइड और ऑक्सीजन, मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन बनाएगा। सो जितनी जितनी बार क्लोरीन आता जाएगा उतनी उतनी बार ओजोन को डिप्लीट करता जाएगा। और जो क्लोरीन है ये पूरी रिएक्शन में कंज्यूम होता ही नहीं है। So that's why it is also, we can say it is also act as a catalyst here, ठीक है। सो एक बार सी एफ सी का मॉलिक्यूल चला गया, एक बार यूवी रेज उसमें पड़ गई, क्लोरीन रेडिकल निकल गया, तो वो क्लोरीन कितने ही थाउजेंड्स ऑफ मॉलिक्यूल्स, ये जो ओजोन मॉलिक्यूल्स हैं, कितने ही thousands and lakhs of molecule को ये क्या कर सकता है, ये डिसोशिएट कर सकता है। सो देखो एक क्लोरीन एटम कितना ज़्यादा हार्मफुल है हमारी ओजोन के लिए, क्योंकि ये क्या कर रहा है, बार बार अब बार बार अपने आप को रीजनरेट कर रहा है, और ये रीजनरेट कर रहा है मीन्स क्या कर रहा है, ये ओजोन को डिप्लीट कर रहा है। सो ये भी एक मॉलिक्यूल की बात है। ऐसे जितनी ज़्यादा हम सी एफ सी हम एटमॉस्फेयर में रिलीज़ करेंगे तो ये प्रोसेस देखो कितना एक्सपोनेंशियली इफेक्ट देगा हमें, ठीक है। I hope आपको ये रिएक्शन क्लियर हुई होंगी। तो एक बार देख लेते हैं, मैंने इसकी जो डिटेल में लिखा हुआ है वो सारा मैंने इस पीपीटी में लिखा हुआ है। इन स्ट्रेटोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर हम याद रखना, हम गुड ओजोन के बारे में ही पूरा पढ़ रहे हैं, ठीक है। In stratosphere C F Cs get broken down by powerful UV radiations releasing chlorine free radical. So this is the reaction. देखो C F two C L two, ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन जब यूवी रेज इस पर पड़ी तो क्या बना, ये क्लोरीन रेडिकल बना, ठीक है, और साथ में बना हमारा C F two C L, ठीक है। अब ये जो क्लोरीन रेडिकल है, ठीक है, it then react with ozone to form chlorine monoxide, ठीक है, chlorine monoxide radicals and molecular oxygen, ठीक है। इसने यहाँ पे क्या किया, ओजोन के साथ रिएक्ट किया और ओजोन को ब्रेक कर दिया, ठीक है, और क्या बना, क्लोरीन मोनोक्साइड और मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन, ठीक है। फिर ये क्लोरीन मोनोक्साइड क्या करेगा, रिएक्ट करेगा ऑक्सीजन के साथ and produces more chlorine radical. और फिर ये क्लोरीन रेडिकल फिर से क्या करेगा, ये क्लोरीन रेडिकल फिर से ओजोन के साथ रिएक्ट करेगा, फिर से क्लोरीन मोनोक्साइड बनाएगा और ऑक्सीजन बनाएगा, और ये प्रोसेस चलता रहेगा, ठीक है। जितने ज़्यादा ये क्लोरीन रेडिकल होंगे उतनी ज़्यादा ओजोन क्या होती जाएगी, हमारी डिप्लीट होती जाएगी, ठीक है। सो यही लिखा हुआ इन रिएक्शंस में, ठीक है। The chlorine radicals are continuously regenerated and it is not consumed in the reaction and cause breakdown of ozone, ठीक है। ये रेडिकल्स कॉन्टिन्यूसली जनरेट हो रहे हैं और ये क्या करते हैं, रिएक्शन में कंज्यूम होते भी नहीं हैं, तो जिसकी वजह से क्या होता है, ज़्यादा और ज़्यादा और ज़्यादा ओजोन हमारी क्या हो जाती है, ब्रेकडाउन होती रहती है। Hence they have a permanent and continuing effect on ozone levels, ठीक है। Here chlorine atom act as a catalyst, very important कि Ozone Depletion में कौन एक्ट करता है एज अ कैटलिस्ट, तो याद रखना क्लोरीन एटम, ठीक है।
The C F Cs are transporting agents. C F Cs क्या है? ट्रांसपोर्टिंग एजेंट्स है for continuously generating chlorine radicals के लिए into stratosphere and damaging the ozone layer. और ये क्या करते हैं? डैमेज करते हैं ओजोन लेयर को। तो ये था Ozone Depletion के बारे में कि किस तरह से क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स क्लोरीन रेडिकल बनाते हैं, क्लोरीन रेडिकल ओजोन डिप्लीट करती है और क्लोरीन, अ, ये बनाती है, क्लोरीन मोनोक्साइड बनाती है, और क्लोरीन मोनोक्साइड फिर से ऑक्सीजन एटम के साथ फिर से क्या करती है, क्लोरीन रेडिकल्स बनाती है। सो ये क्या है प्रोसेस, नेवर एंडिंग प्रोसेस है ये, ठीक है। अब देखते हैं हम effects of ozone depletion. Ozone depletion के क्या-क्या इफेक्ट्स हैं। सबसे पहले ये स्किन कैंसर दे होता है इससे, क्योंकि जब यूवी रेडिएशन, रेडिएशन आएगी, ये एक हार्मफुल रेडिएशन होती है, जब ये स्किन पे पड़े तो हमारे स्किन सेल को डैमेज करती है, हमारी स्किन को एजिंग करती है, हमारी स्किन की स्किन कैंसर करती है, ठीक है। Damages skin cell, it है, इट विल, uh, uh, ये स्किन कैंसर करती है, uh, it also do this ageing करती है स्किन की, किलिंग ऑफ मैनी फाइटोप्लैंक्टन्स, ठीक है, ये उनको किल करते हैं, ठीक है, डैमेज करती है फिश की प्रोडक्टिविटी को, ठीक है। जब यूवी रेज आएँगी, फॉल करेंगी, ओजोन कम होएगी, ओजोन डिप्लीट होगी, ज़्यादा यूवी रेज आएँगी तो वो क्या करेगी, फिश की प्रोडक्टिविटी को भी डिक्रीज करेगी। कैटारैक्ट होगा, हमारे आई की प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है, स्नो ब्लाइंडनेस हो जाएगा, ठीक है, ये भी आंखों की बीमारी होती है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है यहाँ पे, ठीक है, कैटारैक्ट होगा, स्नो ब्लाइंडनेस होगा, सनबर्न हो जाएगा, दिस इज़ वेरी कॉमन, ठीक है, सनबर्न हो जाएगा। म्यूटेशन ऑफ सेल, ठीक है, जो हमारे डी एन एज वगैरह हैं, ठीक है, उनका जो स्ट्रक्चर है वो ख़राब हो जाएगा, म्यूटेशन हो जाएगा सेल का। Decrease moisture content in soil, obviously जब यूवी रेज ज़्यादा आए पड़ेंगी तो क्या होगा, जितना वो, जो लीव्स हैं, लीव्स में से जो लेवल ऑफ वाटर है जो है वो ज़्यादा इवेपोरेट होने लगेगा, ठीक है। जब लीव से वाटर इवेपोरेट होगा ज़्यादा तो वो क्या करेगा, जो मॉइस्चर कंटेंट है सॉइल से वो डिक्रीज़ करेगा, and it is also damage paint and fibres, ठीक है। जब यूवी रेज आएंगी तो it will damage paint and fibre and causing them to fade faster. So these are the common effects of ozone depletion. And इसी के साथ आपका ओजोन कंप्लीट होता है। आज के लेक्चर में, अ, मैंने सोचा था Air Pollution पूरा करवाऊंगी, बट ये थोड़ा लेंथी चला गया। आज के लेक्चर में हमने देखा पोल्यूशन क्या होता है, Air Pollution के बारे में पढ़ा, और Air Pollution में हमने पढ़ा आज सिर्फ कॉजेज़ उसके कि किस किस तरह से होता है, हार्मफुल इफ़ेक्ट्स पढ़े, ठीक है, Air Pollution के, और हार्मफुल इफ़ेक्ट्स में हमने एसिड रेन के बारे में पढ़ा, ठीक है, हमने ओजोन लेयर के बारे में पढ़ा डिटेल में, ठीक है, और अब हमने पढ़ना है Green House Effect के बारे में पढ़ना है, वो इफ़ेक्ट्स, ये हार्मफुल इफ़ेक्ट्स में ही आएगा। तो लेक्चर थोड़ा लेंथी हो गया, सो जो Green House Effect है वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। उसके अलावा हम पढ़ेंगे ग्लोबल वार्मिंग के बारे में, वो भी हमारा नेक्स्ट लेक्चर में जाएगा।
और हमारा कॉजेज़ हो गया था, हार्मफुल इफेक्ट्स हो गया था, फिर हमारा रह जाएगा एयर का प्रिवेंशन, कि हम Air Pollution को कैसे प्रिवेंट करते हैं। सो नेक्स्ट लेक्चर के साथ ही आपका जो Air Pollution है वो कंप्लीट हो जाएगा और फिर उसके बाद हम करेंगे वाटर पोल्यूशन के बारे में, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही रखते हैं, लेक्चर लंबा हो गया है और बाकी का रिमेनिंग लेक्चर Air Pollution में हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही।